Hello dear student, welcome to PhysicsNama. आज के वीडियो में हम लोग class 9 Science का चैप्टर Gravitation स्टार्ट कर रहे हैं। तो आज के वीडियो में इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन टॉपिक रहेगा। तो चलिए आज का वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं। Gravitation. तो आइए हम लोग समझते हैं कि फोर्स अर्थ है जो किसी बॉडी पर फोर्स कैसे लगाती है। तो ये अर्थ है और मान लेते हैं कि अर्थ से कुछ ऊपर एक स्टोन है और स्टोन को हम छोड़ देते हैं तो यह क्या होता है, अर्थ के सतह पर, अर्थ के फ्लोर पर आ जाती है। अगर यहाँ से हम छोड़ते हैं अर्थ के ऊपर से कोई पत्थर को, तो वह पत्थर अर्थ पर आकर गिर जाती है। देखिए, अगर यहाँ से भी छोड़ेंगे तो ये अर्थ की तरफ ही वो पत्थर आएगी। ये अर्थ स्पेस में है तो इसके लिए यहाँ पर जो भी पर्सन होगा इसके लिए ऊपर इधर होगा, और यहाँ से भी हम पत्थर छोड़ेंगे तो यह क्या है, अर्थ पर आकर गिरती है। अगर यहाँ से हम छोड़ेंगे तो इस डायरेक्शन में आकर पत्थर गिरेगी, यहाँ पर छोड़ेंगे तो यहाँ पर आकर गिरेगी। यानी अर्थ के, अर्थ के नजदीक से हम कोई पत्थर ड्रॉप करेंगे, अर्थ पर छोड़ देंगे तो स्पेस में छोड़ेंगे तो वह पृथ्वी पर आकर, अर्थ पर आकर गिरती है। तो इसको समझते हैं। अगर ये जब पत्थर यहाँ पर था, जब हम लोगों ने उसको नहीं छोड़ा था तो उसका इनिशियल वेलोसिटी क्या था, जीरो, वह रेस्ट पर था। और जब वह अर्थ पर आकर टकराती है उस समय उसका वेलोसिटी मान लेते हैं कि v हो जाता है, v मीटर पर सेकेंड हो जाता है। तो चेंज इन वेलोसिटी अगर हम निकालेंगे इन दोनों पॉइंट के बीच का, यहाँ पर वेलोसिटी जीरो है और यहाँ पर वेलोसिटी v है, v मीटर पर सेकेंड। तो चेंज इन वेलोसिटी निकालेंगे तो final velocity minus initial velocity हो जाएगा। तो फाइनल वेलोसिटी v है, v मीटर पर सेकेंड है और इनिशियल वेलोसिटी जीरो, यहाँ पर रेस्ट था तो जीरो है, तो ये हो जाएगा v मीटर पर सेकेंड। तो देखिए, अगर यहाँ से यहाँ तक आने में वेलोसिटी चेंज हो रहा है, तो वेलोसिटी अगर चेंज होता है तो हमें न्यूटन्स के सेकेंड लॉ से क्या जानते हैं, जो हम लोगों ने force and law of motion में study किया। अगर किसी बॉडी का वेलोसिटी चेंज हो रहा है, यानी उस पर एक फोर्स लग रहा है, a force is needed to change the speed और the direction of motion of an object. तो न्यूटन्स के सेकेंड लॉ से क्या मालूम चलता है कि अगर किसी बॉडी का हमें वेलोसिटी चेंज करना है, सॉरी स्पीड चेंज करना है या उसके डायरेक्शन को चेंज करना है, तो हमें एक फोर्स चाहिए। फोर्स के कारण ही उसका स्पीड या डायरेक्शन चेंज होगा। तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि यहाँ पर उसका स्पीड चेंज हो रहा है, यहाँ पर जीरो था और यहाँ पर आकर भी हो गया। तो अगर स्पीड चेंज हो रहा है तो यानी क्या हो रहा है, इस पर एक फोर्स लग रहा है, तभी जाकर वह इसका स्पीड चेंज हो रहा है। तो यह देखिए, यह फोर्स इस डायरेक्शन में लगेगा, अर्थ की तरफ लग रहा है, जो स्टोन है उस पर एक फोर्स अर्थ की तरफ लग रहा है। तो यह फोर्स कौन लगा रहा है, यह फोर्स अर्थ लगा रहा है, पृथ्वी उस स्टोन पर फोर्स लगा रही है। तो एक और देखते हैं हम मून और अर्थ का एग्जाम्पल लेते हैं। तो जो मून है वो अर्थ के चारों तरफ एक ऑर्बिट में चक्कर लगाती है। ऑर्बिट किसे बोलते हैं, जिस पाथ पर मून अर्थ के चारों तरफ चक्कर लगाता है उसे मून का ऑर्बिट बोलेंगे। तो देखिए ये जो मून है अर्थ के चारों तरफ एक पार्टिकुलर ऑर्बिट में वो चक्कर लगा रही है। तो इस केस में देखते हैं, इस केस में देखते हैं अलग अलग पॉइंट पर हम देखेंगे मून का वेलोसिटी का डायरेक्शन हम देखेंगे। तो यहाँ पर देखिए, अगर हम इस पॉइंट पर मून का डायरेक्शन लेते हैं तो इस पॉइंट पर मून का डायरेक्शन क्या होगा, अगर किसी यह जो सर्कल है, सर्कुलर जो ऑर्बिट है, इस ऑर्बिट पर जो इस पॉइंट पर हम टेंजेंट ड्रॉ करेंगे, तो टेंजेंट ड्रॉ करेंगे, ये जो लाइन है ये टेंजेंट है, तो जो टेंजेंट का जो डायरेक्शन होगा वही मून का डायरेक्शन होगा। इस पॉइंट पर मून का डायरेक्शन होगा। टेंजेंट टू ए सर्कल, ये लाइन है टेंजेंट टू ए सर्कल। और टेंजेंट किसको बोलते हैं, a straight line that meets the circle at one and only one point is called a tangent to the circle. इस सर्कल पर अगर कोई स्ट्रेट लाइन है सिर्फ एक ही पॉइंट पर मिलता है तो इसे हम टेंजेंट बोलेंगे। तो देखिए इस पॉइंट पर डायरेक्शन ये टेंजेंट के डायरेक्शन में होगा, ये मून का जो ये वेलोसिटी होगा इस डायरेक्शन में होगा। ये, ये कैसे होगा ये हम आगे नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे। अभी सिर्फ जान लीजिए कि इस डायरेक्शन में मून, मून जब यहाँ था तो इस डायरेक्शन में इसका वेलोसिटी है, और जब यहाँ पर आया तो इस डायरेक्शन में इसका वेलोसिटी हो गया। ये लाइन जो है ये टेंजेंट है, इस सर्कल पर टेंजेंट है। उसी तरह अगर इस पॉइंट पर मून है तो इस डायरेक्शन में उसका वेलोसिटी होगा। तो इस केस में हम क्या देख रहे हैं कि हम यहाँ से यहाँ आने में, चाहे इसके नेक्स्ट पॉइंट पर भी आएगा तो यहाँ पर टेंजेंट अलग होगा। ये टेंजेंट का डायरेक्शन ये है तो यहाँ पर इसका टेंजेंट का डायरेक्शन इस डायरेक्शन में होगा। तो यहाँ देख रहे हैं कि।
इसका जो डायरेक्शन है, स्पीड का डायरेक्शन है वो चेंज हो रहा है, यानी वेलोसिटी ईच पॉइंट पर चेंज हो रहा है। तो अगर वेलोसिटी चेंज हो रहा है तो न्यूटन के थर्ड लॉ के अनुसार, सॉरी सेकेंड लॉ के अनुसार क्या होगा, अगर वेलोसिटी हमें किसी बॉडी का वेलोसिटी चेंज करना है तो उस पर एक एक्सटर्नल फोर्स की जरूरत पड़ेगी, यानी मून पर कोई एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है तभी इसका वेलोसिटी चेंज हो रहा है। तो वह एक्सटर्नल फोर्स कौन लगा रहा है, वह एक्सटर्नल फोर्स अर्थ लगा रहा है। तो यहाँ पर मून है तो इस डायरेक्शन में इस पर फोर्स लग रहा है, तो और यहाँ पर मून है तो इस डायरेक्शन में एक एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है, और यहाँ पर है तो एक्सटर्नल फोर्स इस डायरेक्शन में लग रहा है, यानी अर्थ इस पर मून पर फोर्स लगा रहा है। तो जो अर्थ जो फोर्स लगा रहा है उसको हम लोग ए, पहले हम लोग टेंजेंट को समझ लेते हैं। जो डायरेक्शन अभी हम लोगों ने देखा कि जो सर्कुलर पाथ है उस पर वो डायरेक्शन कैसे चेंज हो रहा है। हम हमने माना था कि ये जो मून का डायरेक्शन है इस पॉइंट पर ये इस डायरेक्शन में है, इसके इस पॉइंट पर जो टेंजेंट है ये उसके डायरेक्शन में है। तो आइए हम लोग समझते हैं कि ये, इस टेंजेंट में डायरेक्शन मून का कैसे हो सकता है, इसको समझते हैं। तो यह एक बच्चा है, ये उसके हाथ में एक स्ट्रिंग है, एक रस्सी है, और रस्सी में एक पत्थर का टुकड़ा बांधा हुआ है, और यह स्ट्रिंग को अपने चारों तरफ ये घुमा रहा है, रोटेट कर रहा है। तो देखिए जब मान लेते कि ये पत्थर ये, इस पॉइंट पर आया तो यह क्या है कि स्ट्रिंग टूट जाता है, ये जो रस्सी है टूट जाता है। तो जब रस्सी टूट जाता है तो जो पत्थर है वो किस डायरेक्शन में चला जाता है, ये इस डायरेक्शन में चला जाता है, और ये लाइन है इस पॉइंट पर टेंजेंट है, ये सर्कल पर ये टेंजेंट है। तो ये जब सर्कुलर पाथ में इस पत्थर घूम रहा था तो इस पर एक फोर्स लग रहा था, तो वो कौन सा फोर्स, फोर्स कौन लगा रहा था, ये जो रस्सी है, स्ट्रिंग है, वह इस रस्सी का जो टेंशन है, तनाव है, वह इस पत्थर पर फोर्स लगा रहा था। देखिए इस पॉइंट पर है तो इस डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है, अगर इस पॉइंट पर आ जाता है रस्सी तो इस डायरेक्शन में उस पर एक फोर्स लग रहा है। तो इस फोर्स के कारण यह जो पत्थर है ये सर्कुलर पाथ में मूव कर रहा था। इस पर फोर्स कौन लगा रहा था, स्ट्रिंग लगा रहा था फोर्स। ये हमें दिखाई दे रहा है स्ट्रिंग में या रस्सी में जो तनाव है उसके कारण पत्थर पर फोर्स लग रहा था। अगर हम इसको लूज कर देंगे तो यह सर्कुलर पाथ पर मूव नहीं करेगा। जब यह टेंशन में है तभी यह सर्कुलर पाथ पर मूव करेगा। और जब रस्सी टूट जाता है तो जो जिस पॉइंट पर रस्सी टूटता है उसके टेंजेंट, उस पॉइंट पर एक टेंजेंट लाइन जो रहेगा उसी डायरेक्शन में पत्थर वो मूव करेगा। जैसे अगर इस पॉइंट पर आने के बाद अगर रस्सी टूट गया, स्ट्रिंग टूट गया, तो किस डायरेक्शन में पत्थर मूव कर रहा है, इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है।
अगर इस पॉइंट पर आप पॉइंट पर आने के बाद पत्थर टूट जाए, स्ट्रिंग टूट जाता है तो इस डायरेक्शन में वह पत्थर मूव करेगा। तो यहाँ से इससे क्या मालूम चल रहा है कि इस पॉइंट पर जो पत्थर का वेलोसिटी है इस डायरेक्शन में है। जब स्ट्रिंग टूट गया तो यानी उस पर कोई फोर्स नहीं लग रहा है। जब फोर्स नहीं लग रहा है तो वह जो उसका जो नेचुरल डायरेक्शन था, इस पॉइंट पर जो डायरेक्शन था उस डायरेक्शन में पत्थर मूव करने लगा। और इस पॉइंट पर भी जब पत्थर था, अगर स्ट्रिंग टूट गया तो इस डायरेक्शन में पत्थर मूव करने लगा। यानी जब स्ट्रिंग टूट जाता है तो पत्थर पर कोई फोर्स नहीं लगता है, तो उस, उस पॉइंट पर जो डायरेक्शन था पत्थर का उस डायरेक्शन में वह मूव करने लगता है। उसी तरह इस पॉइंट पर जब स्ट्रिंग टूट गया वो तो यानी उस पर पत्थर पर कोई फोर्स नहीं लग रहा है और इस डायरेक्शन में वह मूव करने लगा। तो इससे हम क्या देख रहे हैं कि कोई बॉडी सर्कुलर पाथ पर मूव कर रहा है तो यानी वो उसका जो वेलोसिटी होगा जिस पॉइंट पर वह रहेगा उस पॉइंट पर जो टेंजेंट होगा उस टेंजेंट के डायरेक्शन में वेलोसिटी होगा। तो उसी तरह जो मून का जो वेलोसिटी होगा किसी भी पॉइंट पर, हम मून के ऑर्बिट पर जो टेंजेंट ड्रॉ करेंगे उस टेंजेंट के डायरेक्शन में मून का वेलोसिटी होगा। The force that causes this acceleration and keeps the body moving along the circular path is acting towards the center. और यह जो फोर्स है यह सेंटर की तरफ लग रहा है। देखिए यह स्ट्रिंग का जो टेंशन है यह किधर है, सेंटर की तरफ है। इस पॉइंट पर था तो भी ये सेंटर की तरफ था, इस पॉइंट पर था तभी सेंटर की तरफ था। किसी पॉइंट पर भी रहेगा तो वो सेंटर की तरफ रहेगा। अगर वो स्ट्रिंग टूट गया तो उस पर फिर वो फोर्स नहीं लगेगा और वह उस डायरेक्शन में, टेंजेंट के डायरेक्शन में वह मूव करने लगेगा। तो किस डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है, सेंटर की तरफ लग रहा है। देखिए स्ट्रिंग के कारण सेंटर की तरफ लग रहा है। तो उसी तरह जो मून और जो अर्थ के चारों तरफ चक्कर लगा रहा है तो मून पर किस डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है, अर्थ उसका सेंटर हो गया तो अर्थ की तरफ वो फोर्स लग रहा है, और लेकिन हमें वो फोर्स दिखाई नहीं दे रहा है। इस केस में हमें स्ट्रिंग से हम एक स्ट्रिंग के थ्रू देख रहे हैं कि टेंशन है स्ट्रिंग में और यह फोर्स लग रहा है, लेकिन मून के केस में हमें दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन हम अनुभव कर रहे हैं कि मून पर फोर्स लग रहा है। This force is called the centripetal. Centripetal का मीनिंग क्या होता है, सेंटर, सेंटर सीकिंग फोर्स, यानी जो फोर्स सेंटर की तरफ लग रहा है उसको सेंट्रीपिटल फोर्स कहेंगे। तो यानी मून पर भी एक सेंट्रीपिटल फोर्स लग रहा है, और वो फोर्स कौन लगा रहा है, here the force is due to tension in the string. इस केस में तो स्ट्रिंग में जो टेंशन था उसके कारण फोर्स लग रहा है, लेकिन मून पर कौन फोर्स लगा रहा है, मून पर है अर्थ फोर्स लगा रहा है, जिसके कारण वह मून है वो सर्कुलर पाथ पर मूव कर रहा है। अगर अर्थ फोर्स लगाना बंद कर दे ये मून पर तो जिस पॉइंट पर रहेगा उस पॉइंट पर वह टेंजेंट डायरेक्शन में अर्थ मूव करने लगेगा। तो ये देखिए अलग अलग पॉइंट पर मून है, तो इस पर ये अर्थ के सेंटर की तरफ फोर्स लग रहा है, जिसके कारण अर्थ सर्कुलर पाथ में मूव कर रहा है अपने ऑर्बिट में। अगर ये अर्थ फोर्स लगाना बंद कर दे मून पर तो क्या होगा, मून इस पाथ पाथ पर रोड मूव करेगा नहीं, इस पाथ पर मूव नहीं करेगा। यह जि, जिस टाइम पर ये अर्थ फोर्स लगाना बंद कर दे उस पॉइंट पर जहां कहीं भी रहेगा ये मून, वहां से वह इस पाथ के टेंजेंट में वह मूव करना चालू कर देगा, वह सर्कुलर पाथ में मूव नहीं करेगा। यानी इससे क्या मालूम चल रहा है कि एक फोर्स लग रहा है अर्थ द्वारा मून पर एक फोर्स लग रहा है। The motion of the moon around the earth is due to centripetal force, और इस फोर्स को हम बोलेंगे सेंट्रीपिटल फोर्स, यानी सेंटर सीकिंग फोर्स, या यह फोर्स सेंटर की तरफ लग रहा है तो इसलिए इसको सेंट्रीपिटल फोर्स बोलेंगे। The centripetal force is provided by the force of attraction of the earth. तो ये सेंट्रीपिटल फोर्स कौन लगा रहा है? ये अर्थ लगा रहा है। अर्थ अपने तरफ अट्रैक्ट कर रहा है मून को, जिसके कारण यह फोर्स लग रहा है, सेंट्रीपिटल फोर्स लग रहा है। तो अब हम लोगों ने न्यूटन के थर्ड लॉ के अनुसार क्या पढ़ा था कि दो बॉडी है, अगर पहली बॉडी दूसरे बॉडी पर फोर्स लगाती है तो दूसरी बॉडी भी पहले बॉडी पर फोर्स लगाती है। तो यहाँ देखिए, यहाँ तो हम देख रहे हैं कि अगर अर्थ इस स्टोन पर फोर्स लगा रही है तो इसका मोशन मालूम चल रहा है, यह अर्थ के अर्थ पर यह गिर रही है। लेकिन क्या यह स्टोन भी अर्थ पर फोर्स लगा रहा है? तो क्योंकि न्यूटन के थर्ड लॉ के अनुसार क्या है कि स्टोन भी अर्थ पर फोर्स लगा रहा है। अगर अर्थ स्टोन पर फोर्स लगा रही है तो स्टोन भी अर्थ पर फोर्स लगा रहा है। लेकिन क्या अर्थ स्टोन की तरफ मूव कर रही है? अर्थ में क्या मून की तरफ एक्सेलरेशन है? तो आइए इसको हम लोग समझते हैं। अगर न्यूटन के थर्ड लॉ के अनुसार तो अगर अर्थ स्टोन पर फोर्स लगा रही है तो स्टोन को भी, स्टोन भी जरूर अर्थ पर फोर्स लगा रहा होगा, लेकिन अर्थ को हम लोग एक्सपीरियंस नहीं कर पाते हैं कि ये स्टोन की तरफ ये जा रही है। लेकिन स्टोन को हम लोगों ने देखा कि ये अर्थ की तरफ आ रही है। तो इसको आइए हम लोग समझते हैं। मान लेते हैं मास ऑफ अर्थ है कैपिटल एम और मास ऑफ स्टोन है स्मॉल एम।
मास ऑफ स्टोन है स्मॉल एम, इसका जो मास है अर्थ के मास के कंपेयर में बहुत कम है, हम लोगों ने इसलिए इसको स्मॉल माना है, और अर्थ का मास तो बहुत बड़ा है, अधिक होता है, तो इसको कैपिटल एम माना है। According to the third law of motion the stone does attract the earth. Third law के अनुसार, न्यूटन के थर्ड लॉ के अनुसार स्टोन भी अर्थ को अट्रैक्ट करेगी। The force by which earth attracts stone, जिस फोर्स से अर्थ स्टोन को अट्रैक्ट करेगी वो इक्वल होगा force by which stone attract earth, दोनों का फोर्स इक्वल होगा न्यूटन के थर्ड लॉ के अनुसार। जिस फोर्स से अर्थ है इसको अट्रैक्ट करेगी उसी फोर्स से अर्थ भी स्टोन को अट्रैक्ट करेगा। अब देखिए मान लेते हैं एक्सेलरेशन ऑफ द स्टोन क्या है, A S, acceleration of stone, और acceleration of earth equal to मान लेते हैं A E, acceleration of earth. और जिस एक्सेलरेशन से ये स्टोन अर्थ की तरफ आएगा वो एस है, और अर्थ जिस एक्सेलरेशन से स्टोन की तरफ है मूव करेगा उसका एक्सेलरेशन ए ई है। तो न्यूटन के थर्ड लॉ के अनुसार क्या होगा, फोर्स ई एस यानी अर्थ ने जो स्टोन पर फोर्स लगाया वो इक्वल होगा एम ए एस, एम जो स्टोन का मास है और स्टोन का जो एक्सेलरेशन है वो उसके इक्वल होगा। अर्थ ने जो स्टोन पर फोर्स लगाया न्यूटन के सेकेंड लॉ के अनुसार क्या होगा, फोर्स क्या होता है equal to mass into acceleration, mass और एक्सेलरेशन का प्रोडक्ट होता है। तो स्टोन का मास है एम, हम लोगों ने स्टोन का मास एम कंसीडर किया है और स्टोन का जो एक्सेलरेशन है एस कंसीडर किया है। तो उसी तरह जो फोर्स स्टोन अर्थ पर लगाएगा F S E equal to M A E, यहाँ पर एम कैपिटल एम है जो है वो अर्थ का मास है और ए ई है एक्सेलरेशन है अर्थ का, जो जिस एक्सेलरेशन से अर्थ स्टोन की तरफ मूव करेगी उसका एक्सेलरेशन है ए ई। अब न्यूटन के थर्ड लॉ के अनुसार ये दोनों इक्वल होगा, ये दोनों फोर्स इक्वल होगा। तो देखिए एम ए एस इक्वल होगा एम ए ई। तो अब हम ए ई निकाले, एक्सेलरेशन ऑफ अर्थ अगर हम निकालें इस दोनों इस इक्वेशन से, तो क्या होगा, M A S divided by capital M, capital M mass of earth है और स्मॉल है एम मास ऑफ स्टोन है।
तो देखिए यहाँ पर ए ई क्या होगा, M A S divided by M, और एम का जो वैल्यू होता है मास ऑफ अर्थ बहुत बड़ा होता है। देखिए the earth mass is 5.9736 multiply 10 पर पावर 24, यह बहुत बड़ा क्वांटिटी है। तो अगर इतने बड़े क्वांटिटी से इसको डिवाइड करेंगे, जो मास ऑफ स्टोन कुछ केजी में होगा, मान लीजिए कि 20 केजी है, तो अगर इसमें इतने बड़े क्वांटिटी से अगर डिवाइड करेंगे, इतने बड़े क्वांटिटी से, तो इसका वैल्यू क्या होगा, बहुत कम होगा, बहुत कम, बहुत कम होगा। यानी एक्सेलरेशन ऑफ अर्थ क्या होगा, निग्लिजिबल होगा, जिसको हम लोग ए, ए, फील भी नहीं कर पाएंगे, एक्सपीरियंस भी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि मास ऑफ अर्थ क्या है, बहुत अधिक है, बहुत बड़ा है। तो इसके कारण जो एक्सेलरेशन ऑफ अर्थ होगा वो बहुत कम होगा। तो इसके कारण हमें जो अर्थ का जो एक्सेलरेशन है, अर्थ जो स्टोन की तरफ मूव करती है, वो हमें फील नहीं हो पाता है, उसको हम लोग एक्सपीरियंस नहीं कर पाते हैं। लेकिन अगर हम स्टोन का एक्सेलरेशन निकालें तो देखिए एक्स, ये, ये कैपिटल एम जो अर्थ का मास है ये बहुत बड़ा क्वांटिटी है, और उसमें एक छोटे क्वांटिटी जो स्टोन का मास है उसे डिवाइड करेंगे तो यह एक बहुत बड़ा नंबर आएगा, इसका मैग्नीट्यूड होगा बहुत अधिक होगा। तो इसके कारण हमें स्टोन का जो एक्सेलरेशन है वो महसूस होता है, फील करते हैं, लेकिन अर्थ का हम एक्सेलरेशन को फील नहीं कर पाते हैं। तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि अर्थ भी, अर्थ को भी स्टोन अट्रैक्ट कर रहा है, लेकिन उसका जो एक्सेलरेशन है वह बहुत कम है, जिसके कारण वह हमें महसूस नहीं हो पाता है। तो यानी अर्थ भी फोर्स लगा रहा है और प्लानिट भी, अर्थ भी फोर्स लगा रहा है और स्टोन भी फोर्स लगा रहा है, एक दूसरे पर दोनों फोर्स लगा रहा है। तो आज का सिर्फ इंट्रोडक्शन टॉपिक था। नेक्स्ट में हम लोग यूनिवर्सल लॉ ऑफ Gravitation को समझेंगे। तो आज का ये टॉपिक समाप्त हुआ, और ये आपको पसंद आया रहेगा तो इसे शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.